हे गाईज, वेलकम बैक टो मैं अधर वीडियो, सो फ्रेंट्स, SP125 स्पोर्ट्स एडिशन के यूनिट्स खतम हो रहे हैं, आपकी जानकारी के लिए बताओ दू, मिर पास बहुत सारी सिटी से कमेंट आया है, धहरादून, उडिसा, पतना, लखनव, सो फ्रेंट्स ये कुछ नाम थे जो मुझे याद है, जहां पर SP125 का स्पोर्ट्स एडिशन नहीं मिल रहे हैं, वहां पर उनको बेसिक SP125 मिल रही है, तो फ्रेंट्स आपकी जानकारी के लिए बता दू, अगर ये वेरियंट आपको मिल रहा है, तो आप लखी है, क्योंकि ये कुछ लिमिटेड टा चाहिए, उन लोगों के लिए यहां पर ये काफी अच्छा आप्शन है, और फ्रेंट्स एज पर कमेंट, दोस्तों बहुत ही डिमांड में ये कलर, लोगों को ये कलर मिल नहीं रहा है, लोग परसनली फोन कर रहे हैं, डिलर्शिप पे विजिट कर रहे हैं, बट अभी तक कुछ स्टेट्स में डिलर्शिप के पास ये अपडेट नहीं है, कि ये कलर मार्केट में आ गया है, दिल्ली वालों आपके लिए काफी अच्छा आप्शन है, कि आपके पास ये कलर अवेलेबल है, सभी डिलर्शिप पे दिल्ली में ये कलर अवेलेबल हो गया है, इस फेस कि यहां पर किल्स इंजन आ रहा है और अभी भी आपको स्पी 125 में किक मिलता है जो अभी भी आपको 25 में किक मिल जाता है Comfortable seat मिल जाती है भिकोज यहां撼को सिंगल seat मेल ती है Fully digital speedometer मिल जाता है Iodidalight मिल जाती है Front में at ko disk break मिलता है rare में atko drum break मिलता है So, overall complete package है, on-road price की बात करें, डेली में 1,6,000,000 का ये बाइक मिलता है, जो काफी अच्छा option है, इस price point है, because यहाँ पर आपको Honda की technology मिल जाती, Honda का भरोसा मिल जाता है, so overall complete package है, आपके लिए ये वीडियो उन सभी के लिए था, जो लोग भी plan कर रहे है, 125cc different bike को लेने का, because यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ दो color मिलते है, metallic blue and metallic gray, जहाँ पर आपको red and white के strips मिल जाते हैं, जो इस bike को completely different कर देते हैं, वीडियो को end करता हूँ, वीडियो अच्छा लगा हो, तो like करना, और अपने उन भायों के साथ share करना, जो लोग भी plan कर रहे है, 125cc लेने का, और आपको कैसी लगी, comment करके जुरूर बताए, मिलत नक्ष वीडियो में, thank you, thank you so much